सो गाईज केस वियू अब यार अपन का M10 का रोयल पास 20 अप्रिल को आ जागा मौर्निंग सड़े साथ बज़े जिसके 1 to 50 RP रिवोड मैं नहीं आपको दिखा दियें अब यार यहां पे M11 रोयल पास के 1 to 50 RP रिवोड बाहर निकल के आ चुके हैं 1 to 50 RP रिवोड के साथ रोयल एडवेंचर में क्या आने वाला है RP ट्रेजर क्रेट में भर भर की चीज़े डली हुए इस बार सो गाईज पूरे लिक्स में आपको इस वालिवोड में दिखा दूँगा अब गाईज इस बार सो गाईज पूरे लिक्स में आपको इस वालिवोड में दे दूँगा लाइक सब्सक्राइब कर देना है एंड एक कमेंट कर देना है तो चलो गाईज बढ़ते हैं वीडियो की और पहले अपन M11 के 1 to 50 RP रिवोड पर नजर डाल लेते हैं यहां पर आप देख सकते हो 1st RP सेट आने वाला है ultimate trend shader set अब इस टैप उच रहने वाला है यहां पर आप देख सकते हो काफी सस्ता मेरेको तो लग रहा है उतना सहीं मेरेको नहीं लग रहा ठीक है अब यार इस टेप कुछ रहने वाला है यहां पर आप देख सकते हो सो काफी मेरे को तो सहीं लगा वायर वगरा लगे रहने वाला है एलेक्टरी सीड़े पर पूरी बेस रहने वाला है रोयल पास तो ऐसा ही रहने वाला है ठीक है एंड उसी के अलावा गईज एम 11 के रोयल पास में 15 पर एक इमोट आने वाला है अभी तक इसका इमोट बाहर नहीं निकल के आए ठीक है सिर्फ फोटो बाहर निकल के आचुके कि इस टेप का रहने वाला है जैसे यार देखते हैं फ्री के साब से मस्त दे तो काफी सही चीज है एंड उसके बाद थोड़ा आगे बढ़ते हैं अपन को 20 आरपी पर मोलोटो की स्किन देखने को मिल जाएगी अब गईज इस मोली की स्किन इस टैप की देख सकते हैं रहने वाली है पिंग टैप की रहने वाली है अब गईज इसको कहाँ पर दिखा हैं मेरेको तो यहीं पता नहीं चल रहा क्योंकि जैसे ही फैकते हैं तो वो फट जाती है अब जब हवा में होती है तब अपन देख सकते हैं तो गईज देखना पड़ेगा अब ध्यान से भाई यूज दो और डास या दो और कोई भी आप वियकल के स्कीन पकड़ा सकती हो ठीक है विस गईज अब इनका क्या ही करें यार एंड गईज 35 आरपी पपन को यूज़ी का स्कीन देखने को मिल जाएगा यहां पे आप देख सकते हैं इस टैक उच रहने वाली है फ्रूट फेश भाई यूज़ी यूएमपी फ्री में तो यहीं गन चिपकाना है न आपको अब गईज हर बार पन को 40 आरपी पे गन स्की देखने को मिलती है तो अब यार देखते हैं इस बार कौन सी है भाई यहीं पकडाना है तो आप रोयल पास मत चेंज करो वहीं मलब वहीं सडने दो जो भी पड़ा है न भाई M16 की स्कीन को कितनी बार डालोगे बे अरे भाई शहाब यूजी यूएमपी M16 ये तीन गन है भाई निकल जाए न भाई पूरी BGMI एंड PUBG के अंदर सांती लग जाएगी भाई UMP तो नहीं निकलने जाएगी क्यों कि उसका डैमेज अच्छा है बाकि उसकी गन स्कीन भाई हर बार पकड़ाते हैं क्या ही करें एंड गाईज इसी के साथ अब बात निकल के आती है कि 50RP क मिथिक सेट कौन सा रहने वाला है अब गईज यहाँ पर आप देख सकते हो यह बाहर निकल के आचुक है बाकि इसका हेड़ गेर प्लस यह सेट अलग रहने वाला है यानि कि दो मिथिक अपन को मिल जाएंगे एक रोयल पास के अंदर अब गईज थ्री डिवाइज लुक बाहर नहीं निकल के आया है अगर पीछे सही क्लोथ विगड रहा बहुत मस्त तो काफी सही रहने वाला है बाकि अगर सस्ता वाला क्लोथ विगड देते हैं तो यार गटिया रहने वाला है बाकि यहाँ पर आप देख सकते हो इस्टे हो कुछ रहने वाला है क्लोथ सिंग बार निकल काते हैं मैं आपको दिखा दूँगा अब गाइज फाइनली बात कर लेते हैं रोयल एडवेंजर के अंदर के आने वाला है अब यहां पर आप देख सकते हो यूएंपी के स्किन एड़ किया गया है रोयल एडवेंचर के अंदर सो यह अपन ड्रोप से रिड संबर रहने वाला यहां पर आप देख सकते हो भाई छेचे मिथिक एक आर्पी ट्रेजर क्रेट के अंदर और उस सीजन फाइव के दो स्किन डले गये हैं यहां पर देख्षक्ती हो दोनों मिथिक रहने वाले हैं एंड सीजन ट्वेल का डेख सकती हो यार कितना सहीं यह भ का काफी साइं लगा बाकि ये देखो भाई सहाब बनी सूट ये अपन का सीजन टूब के अंदर आए ठीक है भाई क्या चीजे बे एंड उसके अलाव ये सारी चीजे देख सकते जो पन को आर्पी ट्रेजर क्रेड के अंदर देखने को मिल जाएगे ठीक है भाई तीन चार र कोईल एड़ेंट रहता उसके भी रिवोड मेर को इतने खास नहीं लगे बखी कैस आज भी ट्रेजर क्रेड ट्रैक करना ही पड़ेगा तो काफी ज्यादा सही रहने वाला है पूरे रिवोड आपके आंखों के सामने अब ये फाइनली बात कर देते हैं यूसी स्टेशन इ यहां पर आप देख सकते हो तो भाई साब अवेलेबल एंड 6 डे एंड इसकी एक्जर डेट में आपको बदा दू 24 एप्रिल को देखने को मिल जाएगा ठीक है यहां पर यहां पर चीज बदा दू पिछली बार जैसे के अपनका यूसी स्टेशन वाला इवेंट आया था तो पबजी एंड बीजेमा के अंदर सैम डेट को आया था अब यह इस बार भी ऐसा हो सकते है कि बीजेमा के अंदर 24 एप्रिल को देखने को मिल सके बाकी इसकी कोई भी कंफो मैंसा नहीं है क्योंकि बीजेमाई वाले कुछ इवेंट का बारे में मलब अपडेट ही नहीं अब गाईज यहां पे आप देख सकते हुआ मैंने एक बार टैन मलब रूपीज का पेक परचेस कर लिया है अब गैज जैसे ही आप टैन रूपीज का पेक परचेस करोगे यहां पे आपको पांच यूसी प्लस यह दूसरी चीज़े देखने को मिल जाएगे तो यहां पे मेरे को एक सेड मिला था, बाकि ये सारी चीज़े आप देख सकते हो, डीपी बगरा है, एंड ये वाला सेट मेरे को वाकई में सही लगा, एंड दूसरे अगर आपको रेंडमली, अगर आपका लग अच्छा नहीं रहा, तो ये मलब वाउचर देखने को मिल सकते हैं, बाकि मोर्षल लोगों को आउटफीट ही मिलता है, तो ये वाला आउटफीट मिल गया है, काफी सही चीज़े, एंड डिपी का भी स्कीन मेर को काफी सही लगा, बाला पचास रुपे का अंदर पचीस यूसी रिटेन देखने को मिल जाएंगे, उतने जादा भी नहीं मिलेंगे, बाकी एक रिवोड यहाँ पर रैंडमली देखने को मिल जाएगा, ठीके, बाकी गयाँ ये इवेंट 26 तारिक से पहले 5 दिन आपको पर्चेस कर लेना है, बाकी वरना आप 5 दिन नहीं होते हैं, तो यहाँ पर रैंडमली कुछ भी देखने को नहीं मिलेगा, ठीके, ये ची स्क्रिन पर वीडियो देख रहे हैं, उसमें मैंने सारी चीज़े बता दिये, ठीक है, स्क्रिन पर रैंडमली वीडियो को देखिए, सारी इंफॉर्माशन लीजे, तुमरा पर तुमसे मिलता है यार, नेक्स्ट वाली वीडियो के साथ, वापेस